दोस्तों, जैसे कि moratorium 2.0 कुछ ही दिनों में खत्म होने वाला है और moratorium 3.0 को लेकर भी बहुत कुछ अब क्लियर हो चुका है। जैसे कि आप सभी को मालूम होगा कि moratorium और लोन रिस्ट्रक्चर को लेकर भी बैंक और गवर्नमेंट अब आमने सामने आ चुकी है। गवर्नमेंट ऑलरेडी आरबीआई से डिस्कशन कर रहा है कि हमें एक बार और moratorium को देना चाहिए, क्या जो पेंडिंग लोन है उसको रिस्ट्रक्चर करके डाल देना चाहिए। तो आज इस वीडियो में आपको मैं क्लियर बताने वाला हूं कि अब सबको क्या moratorium मिलेगा कि नहीं मिलेगा और कैसे हम अपनी आवाज़ गवर्नमेंट तक पहुंचा सकते हैं, क्योंकि अगर अब हमने कुछ नहीं किया तो हो सकता है कि moratorium 3.0 एक सपना हो जाए। और अगर आप मेरी ये वीडियो देख रहे हो तो ये आपको भी मालूम है कि अगर आरबीआई ने moratorium नहीं दिया तो बहुत ज़्यादा ही प्रॉब्लम आने वाली है, क्योंकि अभी भी बहुत लोगों की जो बिजनेस है पूरी तरह से ठप बैठे हुए हैं, बहुत लोगों की जो सैलरी है वो नहीं आ रही है, बहुत लोगों की जो सैलरी है बहुत हाफ आ रही है। और अगर आरबीआई ने लोन को रिस्ट्रक्चर करके भी डाल दिया तो ये नहीं पॉसिबल है कि जो हमारी जो ईएमआई बनेगी वो हम पे कर पाएँ, क्योंकि एक बार जब moratorium period हटेगा तो जो बैंक वाले हैं वो अपने सर पे बैठ जाएंगे। तो आज इस वीडियो में आपको मैं सबका सोल्यूशन बताने वाला हूँ। वीडियो को प्लीज लास्ट तक देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब करना, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, क्योंकि बैंकिंग से रिलेटेड ऐसी वीडियो चैनल पर मिलती रहेंगी। रिसेंटली हमारे प्राइम मिनिस्टर जी ने भी एक वीडियो कॉन्फ्रेंस के थ्रू एक मीटिंग रखी थी, उसमें कई बैंक के जो चेयरमैन शामिल थे। उसके अगले दिन ही हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन है उन्होंने भी moratorium को लेकर कुछ बातें क्लियर कर दी। उन्होंने moratorium के साथ साथ उन्होंने लोन रिस्ट्रक्चर को लेकर भी बातें की। उन्होंने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में सबसे ज़्यादा जो जिक्र किया वो हॉस्पिटल सेक्टर्स में ज़्यादा किया। जिनको नहीं मालूम कि हॉस्पिटल इंडस्ट्री में क्या क्या आते हैं उनके लिए मैं क्लियर कर देता हूँ। इसमें इंक्लूड होते हैं hotel, restaurant, bar, drink service, event planning, theme park, food, transportation. Hospitality sector का इसलिए उन्होंने जिक्र किया क्योंकि जो हॉस्पिटलिटी सेक्टर के जो हेड हैं उन्होंने आरबीआई और गवर्नमेंट को इसलिए क्लियर बोल दिया था कि अगर गवर्नमेंट और आरबीआई उनको सपोर्ट नहीं करेगा तो हो सकता है कि वो लॉस में ज़्यादा चले जाएं। इस बीच जो एसबीआई के जो चेयरमैन है उन्होंने भी बीच में क्लियर बोल दिया था कि नहीं, अगस्त के बाद moratorium बढ़ाना ठीक नहीं रहेगा। एक्सपर्ट्स का यही कहना है कि 100 में से 30% अब चांसेस लग रहे हैं कि जो moratorium है फिर से एक्सटेंड किया जाए हर एक सेक्टर में, या 100 में से 50% चांसेस लग रहे हैं लोन को रिस्ट्रक्चर करके डाल देने के लिए। क्योंकि हमारे जो एसबीआई के चेयरमैन मिस्टर रजनीश कुमार और जो एचडीएफसी के चेयरमैन मिस्टर दीपक पारेख, उन्होंने आरबीआई को ये चीज़ अपनी रिपोर्ट सौंपी है कि जो उन्होंने मैक्सिमम लोगों ने moratorium नहीं लिया है। लेकिन ये आप भी जानते हो, हम भी जानते हैं कि उन्होंने जो moratorium हमने अगर अप्लाई किया है तो उन्होंने moratorium को रिजेक्ट कर दिया है या उन्होंने moratorium को डिले करके रिजेक्ट कर दिया है, जिससे कि जो मैक्सिमम लोग moratorium अप्लाई कर ही नहीं पाए। जब उन्होंने moratorium सेवा ही नहीं दी तो हम moratorium अप्लाई कहाँ से करेंगे। उन्होंने वही रिपोर्ट आरबीआई को दिखाई है कि हाँ, बहुत लोगों ने, कम लोगों ने ही moratorium के लिए अप्लाई किया है, तो इसलिए अब अगस्त के बाद moratorium की सुविधा नहीं देनी चाहिए। और अभी के कुछ जो रिसेंटली न्यूज़ निकल के आ रही है उसमें से 100 में से 80% ऑफ चांसेस लग रहे हैं कि जो हॉस्पिटलिटी सेक्टर्स हैं उनको बस moratorium दिया जाए। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्या करना है जिससे आपकी आवाज़ गवर्नमेंट तक पहुंचे।
आपको सिंपली एक ट्विटर अकाउंट खोलना है। ट्विटर अकाउंट बहुत ईजी है, आपको लग रहा है कि बहुत हार्ड है। आप नॉर्मली आप अपने प्ले स्टोर पे जाके वहां से डाउनलोड कर सकते हैं एप्लीकेशन। एप्लीकेशन डालने के बाद आप ट्वीट, ऐसा भी नहीं कि ट्विटर आपको इंग्लिश में ही करना इंपॉर्टेंट है, आप हिंदी में भी ट्वीट कर सकते हैं। आपको सिंपली ट्वीट में इतना ही लिखना है कि हाँ हम इस सेक्टर में काम कर रहे हैं, हमें इतनी प्रॉब्लम्स हैं, हमें इतनी सैलरी नहीं आ रही है कि हम अपनी लोन्स को ईएमआई को अभी पे कर पाएँ, तो एक बार और moratorium को एक्सटेंड किया जाए। अपनी तरफ से एक रिक्वेस्ट डालनी है। इसमें आपको दो लोग को ही टैग करना है, जो अपनी फाइनेंस मिनिस्टर है उनको टैग करना है और साथ साथ में आरबीआई को टैग करना है। दोनों की ट्विटर आईडी आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। साथ साथ में आपको एक हैशटैग का प्रयोग करना है, moratorium 3.0। आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि एक ही हैशटैग को यूज करिएगा, क्योंकि जब बहुत सारे जो ट्वीट जाएंगे उनको एक ही हैशटैग के थ्रू, तो उनको भी मालूम चलेगा, उनके सामने शो करेगा कि हाँ इस सेक्टर में भी सच में प्रॉब्लम्स हैं, तो वहां पर चांसेस हो जाएंगे उनके सामने ये क्लियर हो जाएगा, उनके सामने ये चीज़ आ जाएगी कि हाँ जो प्रॉब्लम्स है moratorium, तो अपने वहाँ पर जो चांसेस है, अपनी जो बातें हैं वो रख सकते हैं। अगर हम, क्योंकि जो बैंक है, बैंक अपनी आधी बातें बता रहा है, क्योंकि वो बता रहा है, बैंक बता रही है कि हम moratorium वो लोग अप्लाई नहीं कर रहे, moratorium नहीं ले रहे, बट ये तो उनको ही मालूम है, हमें मालूम है कि moratorium हम अप्लाई करने भी जा रहे हैं तो बहुत ऐसे लोग हैं जिनके moratorium को रिजेक्ट कर दिया जा रहा है या उनको moratorium नहीं दिया जा रहा। बस इतने आपसे और एक रिक्वेस्ट है कि जो आप रिक्वेस्ट डालेंगे, जब आप ट्वीट डालेंगे तो बस नॉर्मली आपकी आप लिखना है कि हम इस सेक्टर में काम करते हैं, हमारी जो सैलरी अभी नहीं आ रही है, तो एक बार जो moratorium को बढ़ा दिया जाए। और आपको बस फाइनेंस मिनिस्टर जो है उनको रखना है और प्लस आरबीआई को रखना है और हैशटैग में moratorium 3.0 ही टैग आपको लगाना है। उम्मीद करता हूं आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब करना, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, क्योंकि बैंकिंग से रिलेटेड ऐसी वीडियो इस चैनल पे मिलती रहेंगी। Thank you.